हाई फ्रेंड्स आज की वीडियो में मैं बात करूंगा नेट्विस के शोव वाइकिंग्स की स्पीन ओफ सीरीज की रिलीस देट और शोव से रिलेटेड कुछ डिटेल्स के बारे में पर उससे पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बैल आइकन को दबा दी ताकि मैं जब भी को नए वीडियो प्लोड करूं उसका नौटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे तो अब जाधा टाइम वेज ना करते हुए वीडियो को स्टार् मैं बाध जिसके टोटल दो सीजन रिलीस के जाएंगे और बात करूँ एपिसोड की तो नेट्टविस कीивается को दिया गया कि इसके season 1 में total 12 episodes होंगे और same season 2 में भी 12 episodes ही होंगे और show को बनाने का काम same creators को दिया गया है जिनोंने Vikings की original series को बनाया था और इसी के साथ Netflix ने ये भी confirm कर दिया है कि season 1 की shooting almost complete हो चुकी और बात करूं release date की तो फिलाल Netflix की तरफ से इसकी release date की कोई भी officially announcement नहीं की गई है पर season 1 की shooting almost complete हो चुकी है जिससे मेरा ये अंदाजा है कि Vikings Valhalla season 1 हमें इसी साल end तक देखने को मिल सकता है और release month हो सकता है November या December तो friends ये था Vikings की spin-off series Vikings Valhalla से related कुछ important details जिने मैंने अच्छे से explain कर दिया है इस वीडियो में और आप Vikings की इस spin-off series के लिए कितने जादा excited है मुझे comments करके ज़रू बताना वीडियो पसंद आया तो वीडियो को like कर देना चैनल पे नए हो तो चैनल को subscribe कर लेना और एक bell icon आएगा उसको भी दवा देना ताकि मैं जब भी कोई नए वीडियो upload करूँ उसका notification आप तक सबसे पहले पहुँचे see you in the next video, bye